नमस्कार मैं प्रग्या धरदर तीस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुक खबरों को साथ ओक्टूबर की सुभ़ जब भारत के साथी एशिया में लोग सोकर उठे तो खबर में लेकि इजराइल पर आतंकी संगठन हमास ने 5000 से जादा रोकेट से हमला कर दिया हमास की तरफ से भारी संक्या में रोकेट दागे जाने और दक्षनी इसराइल में उग्रबादियों की घुसपैट के बाद इसराइल ने सनिवार सुभ युद्ध केडिये तयार रहने को कहा वहीं सियुद्ध को लेकर पूरी दुनिया बढ़ गई है वहीं अब इस मुद्धे पर भारत के मुस्लिम नेताओं और ने अपनी आवाज उठाई और दोनों देशों को सांती से काम करने की सराइगी है वैस्विक टिपनी कारों ने अरपती समास सेवी जौर्ज सोरोस के भारतिये जनता पाटी द्वारा बनाए गया है उस पोस्टर का संग्यान लिया है जिसमें सोरोस को एक कटपुतली का खेल दिखाने वाले के रूप में पेश किया गया है जो कॉंग्रिस नेता और लोग सभा सांसद राहुल गांधी की डोड अपने हाथ में थामे हुए है पोस्टर में उनकी छवी पूरी तरह से यहुदी विरोधी के रूप में दिखाई गई है हम पिछले साथ दिनों से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं क्योंकि हमें हर महीने केवल चार हजार रुपे का भुकतान किया जाता है एबाते बीते 5 अक्टूबर को राश्ट्रिय राजधानी में आयोजित एक विरोध प्रदर्शन के दोरान हरियाना के जज़र की आसा कारी करता अनिता ने कही अनिता की आवाज 26 राज्यों की 7000 से अधिक महिलाओं की आवाज में से एक थी जो नरेंद्र मूदी सरकार और उसकी नीतियों के खिलाब फिरोध जितानी के लिए जंतर मंतर पड़े कत्र हुई थी करणडाई प्रिधान मंतरी जस्टिन टुड्रो ने एक्सपर पोस्ट किया कि उन्होंने सम्युक्त अरब अमिराद के राज्टरुपती सेख मुहम्मद बिन जायद के साथ भारत में कानून के शासन को बनाए रखने और सम्मान के महत्व पर चर्चा की है या उनके कर देश में हमास के हमले के बाद सतरुता फैल गई थी लेकिन सभी सुरक्षत रूप से सीमा पार कर गए हैं और मिश्र पहुँचके है मिगाले के मुख्यमंतरी कॉन्राड के संगमाने रविवार को यह जानकारी दी मुख्यमंतरी ने कहा कि सित्तारूर नेशनल पेपूस पार्टी के खारलुकी साथ ही उनकी पत्नी और बेटी सहित राजी के 27 नागिक जुतर्थ यात्रा पर जरुसलीब गय थे युद्ध ग्रस्त छेतर में फंस गया संगमाने मीडिया से कहा मैं उनकी सुरक्षित घर वापसी सुनिशित करने के लिए विदेश मंतराले के संपर्क में हूँ इसरों की सफ़लता के साथ उसके सामने नई चुनोतियां भी जिनली पर रही है इसरों अपने रूटीन काम के साथ ही अंजान दुस्मनों से भी अलग मोर्चे पर लड़ाई कर रहा है इसरो चीफ एस सोमनात ने इसके बारे में विस्तार से बताया भारती अंतरिक्च और संधान संगठन चीफ ने कहा कि देश की अंतरिक्च एजनसी को प्रते दिन सौ से अधिक साइबर हमलों का सामना करना पर रहा इसरो प्रमुक केडल के कुच्ची में दो दिवसी अंतराष्ट्रिय साइबर समेलन सी सुनिय शी सुनिय एनके सोल विस्तार लेने पहुंचे थे पांच महीने में हर्याना में की जगपर सी एलसी दो बार तूट गई इससे लेकर अब सवाल खड़े हो गई है नहर के तूटने से दिली में पानी की सप्लाई प्रभावित है अर्याना के अधिकारियों ने शक जाहिर किया कि यह काम किसी सरार्ती तत्वका हो सकता है अब इस शेतर में मॉनिटरिंग बढ़ानी की सिफारिस की जाएगी दिली जलबोर्ट के अधिकारी किनुसार हर्याना के सोनी पत के बरवासनी गाउं के पास यह नहर तूट गई है इसकी वज़़े से दिली में करीब असी एमजी टी पानी कम आ रहा है भार्तिय कीटेंट टीम के पूर्व कप्तान विराट कोली के नाम ICC टूनामेंट में एक और बड़ा रिकॉर्ड हो गया है एक सुतंत्र ब्लॉगर जेनिफर जेंग ने आरोप लगाया कि गनाडा में खालस्तानी आतंकी हर्दीब सिंग निज़र की हत्या में चीनी कम्यनिर्स्ट पार्टी के एजेंट सामिल थे जेंग के मताबिक सत्या के बाद चीन का उदेश्य भारत और पश्रिम के बीच कला पैदाकर के भारत को फसाना था जेनिफर जेंग एक चुनी मूल के अधिकार कारेकरता पत्रकार है जो वर्तमान में अमेरिका में रह रही है सोसल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर पोस्ट किये गए एक वीडियो में यह बाते कहीं गई है उडिशा के बाला सोर में ट्रिपल ट्रेन अक्सिडेंट का चार महीने हो चुके हैं BMC के अधिकारियों ने रविवार से 28 अग्यात सवो का डिस्पोज आफ करने की प्रक्रियाश शुरू कर दी है नगर निगम ने इस सवो को वैग्यानिक तरीके से डिस्पोज आफ करने के लिए एक SOP जारी की है मनिपूर मेर अभिवार को कुकी समुधाय के यूवग को जिन्दा जलाने का वीडियो सामने आया है धिक रहा है वीडियो के बैग्राउंड से गोल्यो के चलने की आवाज भी आ रही हाला कि हमारे दवारा इस वीडियो के पुस्टी नहीं की जा रही है किया आपको भी किसी दोस्ट या रिस्तिदार ने वाट्सेटर नवरातरे गिफ्ट वाला कोई मेसेच किया है अगरां तो यह जानकारी आपके लिए और भी ज़रूरी होने वाली है भूल कर भी वाट्सेटर आने वाली इस मेसेच को आगे फॉर्वर्ड ना करें या एक स्कैम मैसेज है जिसकी वज़े से आपको एक बड़ी रखम से हाथ धोना पर सकता है दरसल जब भी किसी बड़े ब्रांड या कंपनी द्वारा ग्रांकों को ऐसा ओफर दिया जाता है तो इसकी जानकारी ओफीसल वेबसाइट या एकस हैंडल पर दिया है भारतिय शेर बाजार के श्रवास सोमवार को गिरावट के साथ हुई बाजार में गिरावट की वज़ा हमास का इसराइल के उपर हमला करना माना जा रहा है इस कारण बाजार के जातर मुखे सुचकांग गिरावट के साथ कारी कर रहे हैं ख़बर लिखे जाने तक BSE सिंसक्स 492.27 अंक या 6.75 प्रतिश अगर कर 65510.34 अंक और निफ्टी 14.95 अंक या 6.76 प्रतिश अगर कर 19.503.55 अंक पर कारुबार कर रहा है अक्षय कुमार अपनी हालिया रिलीस फिल्म विसन रानी गंज को लेकर चर्चा में बने हुए हैं इस बीच अक्टर ट्रॉलर्स के निशाने पड़ा आ गए हैं अस्ट्रेलिया की खिलाफ मैच में भारत के तीन बल्लेबाज केवल दो रन के अंदर ही आउट होगे इस पर भारत के पुर्वदिगज युवरास सिंग ने सोसल मीडिया मंच पर पोस्ट शेयर कर कहा कि चौथे नमबर के बल्लेबाज को दवाफ सहना होगा जब टीम अपनी पारी को फिर से संभालने की कोशिश कर रही है तो वहाँ स्रेयस अईयर को बेतर सोच की ज़रूरत है अभी भी समझ नहीं आ रहा कि राहूल चौथे नमबर पर बल्लेबाजी क्यों नहीं कर रहे है पाकस्तान के खिराब सोरन बनाने के बाद कोली का क्याथ छोड़ने पर आस्ट्रेलिया को बड़ी कीमत चुकानी पर सब्सक्ती है एक अस्पताल में सारुजनिक रूप से बंदूक लहराते वे देखे जाने के कुछ दिनों बाद बिहार में जंता दल के विधाय गोपाल मंडल ने शुकरवार को पत्रकारों को गाली दे कर एक और विवात खड़ा कर दिया जब पत्रकारों ने स्कतारूर पार्टी के विधाय गोपाल मंडल दौरा अस्पताल में बंदूक लहनाने पर सवाल किया गया तुन्होंने जवाब दिया आप मुझसे सवाल करने वाले कौन होते हैं हां मैं दिखावा करूंगा अमेरिका के न्यूजर्सी के रॉबिन सवीले में अक्षरधाम मंदर का उद्गाटन बीते दिन यानी के 8 ऑक्टूबर को हो गया इसे दुनिया के सबसे बड़े मंदर के रूप में स्थापित किया गया है जिसकी उचाई 191 फीट है और यह 183 एकर में फैला है मंदर के नर्मान में अमेरिका के 12,500 से अधिक स्वेम सेव को ने भाग लिया है अमेरिका में स्थापित इसभवे मंदर का नाम B.A.P.S. स्वामी नारायान अक्षरधाम है इसकी यह मंदर 255 फीट लंबा 345 फीट 14 और 191 फीट उचा है और 183 एकर में फैला हुआ है जातिये सर्वे की रिपोर्ट को लेकर विपक्ची पाटियां लगातार निती सरकार को लेकर घेर रही है इसके साथ ही अब सतारूर दल के नेता भी सवाल उठा रहे है इस रिपोर्ट को लेकर जेडियू सांसा सुसील कुमार पिंटू पहले ही विरोध जता चुके है मैं इस मुद्धे पर उन्हों ने आस तेली शाहु समाज की पठना में बैठकी इस दुरान उन्हों ने कहा कि जातिये सर्वे की रिपोर्ट में तुरूटी को लिए करतलगातार तेली साहु समाज के द्वारा कहीं शिकायते आ रही है उनका कहना है क्यों की गिंती नहीं हुई सम्बद्ने बैठक में निर्णा लिया गया है कि एक कमिटी मुख्य मंत्री से मिले मुख्य मंत्री को इसकी जानकाली दे उतरप्रदेश के कानपूर शहर में करोर रूपे की टाक्स चोड़ी का मामना सामने आया है शहर के मयूर ग्रूप में चौतर दन भी आयकर विवाग की काड़वाई जाली रही सूत्रों के मताबिक अभी तक की काड़वाई में आयकर विवाग को 26 किलो सोना और 4 करोर से जादा का कैस मिला है सबसे बड़ी बात एक बार फिर S.A.F.T.A. का उलंगन करके 30 करोर का करचोडी का मावला भी मिला है पाकस्तान ने विश्वकप का अगाज कर दिया है और टीम ने जीत के साथ अभियाम के शिरवाद की है वहें निदरलान के खिलाब जीत हासल करने के बाद पाकस्तान की कप्तान बाबर आजम और मुहम्मद रिजवान उज्जैन के महाकाल मंदर दर्शन के लिए पहुंचे और भगवान को आसरवाद दिया ऐसा एक तस्वीर शोशल मीडिया पर काफी जादा बाडल होड़ा है दरसल ये तस्वीर फेक है और इसे किसी ने एडिट करके बाबर और रिजवान के फोटो को भारती क्रिकेट सुरिकुमार यादव और कुल्दी प्यादव के चेहरे के उपर लगा दिया है इस्राइल और हमास के बीच छिरे युद का खामियाज भारती निर्यात को को भी उठाना पर सकता है भारती निर्यात को का मुनाफा भले ही कम हो जा निर्यात की मातरा पर कोई असर नहीं पड़ेगा कक्षा 10 वी और 12 वी की बोड परिक्षाव में साल में दो बार बैटना आनी वारे नहीं किया जाएगा किंद्रे सिक्षा मंतरी धर्मेंद प्रधान रविवार को बताया कि हातर के वल एक बार ही बोड की परिक्षा में बैटने का विकलब चुन सकते हैं चात्रों में एकल अफसर के डर से होने वारे तनाव को कम करने के लिए परिक्षा कायोजन साल में दो बार किया जाएगा यदि विद्यार्थियों को लगता है कि वह पूरी तरह तयार है और परिक्षा के पहले सट में प्रापतांक से संतोष्ट है तो वागली परिक्षा में तोरते वे मैदान पर घुश चुका है यही वज़ा है कि भारत में होड़ा है विश्व कप के दौरान टीम इंडिया की जर्सी में जब वचननाई के चेपॉक स्टेडिया में गुसा तो इस बार आइसी सी ने उन पर पूरे टूनामेंट के दौरान प्रवेश पर ही रोक आज के दिये प्रोतसाहन के अलग-अलग तरीकों पर विचार कर रही है जाती सर्वे को लेकर पूरे देश में घमासान मचा हुआ इस सर्वे की रिपोर्ट पर RLJD प्रमोक उपंदर कुश्वाह सवाल उठाते रहे हैं उपंदर कुश्वाह की प्रतिक्रिया में जेडिय देटा जेडियू कारयाले में आ गया इस पर सरकार को जवाब देनी चाहिए सरकार पर कारवाई होनी चाहिए कॉंग्रस कारे समीती की सुंबार को ही बैठक में जाती आधारित गन्ना और रायस्थान, मध्य प्रदेश, छतिसगर, तेलांगना और मिजरों में होने वाले विधान सभाचनाओ को लेकर रनीती परमुख्य रूप से चर्चा की गई कॉंग्रस वर्किंग कमेटी के इस बैठक में हिमाचल के मुख्य मंत्री सुखविंदर सिंग सुखु और हिमाचल कॉंग्रस अध्यक्ष प्रतीभा सिंग भी शामत्रे आन्प्रदेश हाई कोर्ट से एक बार फिर पुर्व सीम चंदरबाबू नाइडू को जटका लगा है नाइडू दोरा वेवन मामलों में दायर तीन जमारत याजिकाएं खारिज कर दी गई है आन्प्रदेश के पुर्व मुख्यमंत्री और त्यल्गु देशम पार्टी के प्रमुक्ष चंदरबाबू नाइडू को 371 करोड रोपे के कौश्र विकास घोटाल में गिरफतार किया गया है तंजानिया के राष्ट्रपती सामिया सुलुहू हसन ने सोंबार को हैदराबाद हाउस में प्रधानमंत्री रेंद्र मोधी से मुलाकात की इससे पहले तंचानिया की राष्ट्रपती सामिया सुलुहू हसन का राष्ट्रपती भवन में आपचार एक स्वागत किया गया इस दोरान हसन ने मीडिया से बाचीत की उन्होंने दोनों देशों के 20 दसकों से मौझूद उतकृष्ट संबंधू की सनाना की उन्होंने उमीज जताई कि इस यातरा से राजनितिक और आर्थिक विकास और सहीयों के लिए नए रास्ते खुलेंगे इसे दोनों देशों की र है और उन्हें क्रेडिटर मिलना चाहिए इस क्लिप को और कंगना रनौत नहीं रीशेर किया है साथ ही क्रेडिट देने पर सहमती जताई है बेहार लोग सिवा आयों के चेर्मेन अतुल प्रशाद ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर कहा सिक्षक भरती के डॉक्य अब बरते हैं अच के सवाल की और आज का सवाल है आप खुद को तनाव से दूर रखने के लिए क्या क्या तरीका आते हैं अपना जवाब हमें वारे कॉमेंट स्क्ष्म में लिखका जरूर बताएं आज के लिए इतना ही धन्यवाद